हलो दोस्तों स्वागत है आपका हमारे इस YouTube चैनल में तो आज हम लोग सीखेंगे कि Microsoft PowerPoint में किस तरीके से एक table के border हम लोग create करते हैं दोस्तों जैसा कि आप देखिए जो हमारे table है इसमें बॉर्डट्स अविलेबल नहीं है नहीं cell division अच्छे से दिख रहा है तो बॉर्डट्स अप्लाइग करने के लिए सबसे पहले तो हमें इस table को select करना है और मैं यहां पर सारे cell को select करूँगा इसके बाद मैं क्लिक करूँगा design tab में अब देख सकते हैं यहां पर एक आपको group मिल जाता है table style अब अगर Microsoft और Excel आपने use किया होगा तो वहां पर आप किसी भी picture को या table को select करोगे तो आपको यहां पर दिखने मिलता था shadings और borders के जगह आपको मिलता था edge color ठीक है तो यहां पर आपको मिलता है borders borders चेंज करने के लिए हम लोग इस arrow में click करेंगे अब यहां पर आप देख सकते हैं आपके table में आप table के सारे cells में border अप्लाई करना चाहते हैं या सिर्फ outside of the selected table में आप करना चाहते हैं या inside borders अप्लाई करना चाहते हैं और all borders में मैं select करता हूँ स्कैप प्रेस करूँगा मैं और देख सकता है आप मेरा border सारे cells में अप्लाई हो गया है अब आप चाहते हैं कि सिर्फ borders में रहे ना कि अंदर वाले cells में इसे करने के लिए फिर से मैं select करूँगा पहले वाले को remove करूँगा मैं वापस इस एरोमें click करके मैं click करूँगा outside borders क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं मेरे सिर्फ outside borders में अप्लाई हो चुका है इसके बाद मैं चाहता हूँ कि मैं सिर्फ heading में borders अप्लाई करूँ तो मैं फिर से सिर्फ हेडिंग वाले दो सेल को सेलेट करूँगा और क्लिक करूँगा बॉर्टम आउटसाइड बॉर्डर्स अब देख सकते हैं यह हमारा बॉर्डर अप्लाई हो चुका है तो इस तरीक से दोस्तों आप Microsoft PowerPoint के टेवल में बॉर्डर्स अप्लाई कर सकते हैं उमीद करता हूं वीडियो आपको पसंद आया होगा बहुत बहुत धन्यवाद